पद्मासन्य पद्म पद्माक्ष में, पद्म सम्भवें, तन्में, भजसी, पद्माक्षी, गें सौक्यं, लभाम्य हम तो प्रेम से बोलिये भक्तों मा लक्ष्मी की जै श्रीगणपती का ध्यान लगा कि मा शारदा को शीश जुका कि दीपावली की कथा सुनाओ अतिमंगल मैं गाथागाओ कार्टक मवस्या को पावन आता है यह पर्व सुहावन इस दिन मा लक्ष्मी का ध्यान भक्तों करता है कल्यान माता लक्ष्मी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा धार्मिक साक्ष्यों के अनुसार दीपों का है यह प्योहार इस दिन मा धरती पे आती भक्तों पे करुणा वरसाती श्रीकु बेर जी श्रीदन राज करते हैं भक्तों के काज जो इनका करता गुणगान पाता मन चाहा वरदान माता लक्ष्मी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा भक्तों दिपावली का पावन पर प्रती एक वर्ष कार्थिक माह की अमावस्या तिथी को मनाई जाती है ऐसी मान्यता है कि इस दिन माता लक्ष्मी यक्षिपती श्री कुवेर जी और प्रत्थम पुज्य श्री गणीश जी महाराज के साथ बृत्वी पर घ्रमन करने आती हैं इसे लिए इस दिन जो भी माता लक्ष्मी का सच्छी भाव से पूजन बंदन करते हैं उनके समस्त संकट अत्यंत सहर्ष्ता से समाप्त हो जाते हैं तथा जीवन परम मंगल मैं बन जाता है इसे कारण से इस दिन भत्य जन अपने घरों की अच्छे से साफ सफाई करवा के माता लक्ष्मी और श्री गणेश जी महराज की स्वागत की पूरी तयारी करते हैं अब आगे शबन कीजिए तो प्रेट से बोले भगतों लक्ष्मी माता की जय इस दिन घर को स्वच बना कर फूलो के जैसा महकाकर करते हैं सब जन तैयारी माता के स्वागत की भारी संध्या बेला होती है जब घर घर देप जलाते हैं सब फिर मा का वंदन करते हैं स्वागत अभिनंदन करते हैं माता लक्ष्मी नमो नमहा विष्णु प्रिया मा नमो नमहा माता लक्ष्मी नमो नमहा विष्णु प्रिया मा नमो नमहा मा लक्ष्मी जब घर आती है चहुद से खुशिया चाती है दुखदर दृताएं हटती है सारे बाधाएं कटती है पल्व दिवाली का तिन्यारा कैसे शुरू हुआ यह प्यारा सुनो सभी यह कथा पुरानी है अतिशे प्राचीन कहानी माता लक्ष्मी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा भक्तों सनातन संस्प्रती के सबसे विशिष्ट पर्व दिपावनी की शुरूआत कैसे कब और किस प्रकार प्रारंग हुई आये श्रवर करते हैं इस त्योहार को मनाने की पीछे अनेको पौरानिक मानेताएं हैं जिन में कुछ प्रचलिक कथाएं इस प्रकार है कि एक बार कार्टिक माह की अमावस्या तिथी को माता लक्ष्मी प्रिथ्वी पर विचरण कर रहे थी भ्रमन करते करते रातरी हो गई अमावस्या तिथी को भयंकर अंधिकार होने के कारण माता लक्ष्मी रास्ता भूल गई पर क्या हुआ अब आगे शरवण कीजिए तो प्रेंच से बोलिए भक्तो लक्ष्मी माता की जैर चहुद सिचाया घोर अधेरा कही नहीं प्रकाश का डेरा पथ को भूल गई है माता कोई कही नजर नाता निंद्रा में सोया जगसारा बंद सभी के घर का द्वारा माता अब तो किसे बुलाए बात समझ कुछ भी नाए माता लक्ष्मी नमो नमः विश्नु प्रिया मा नमो नमः इस प्रकार से विच्रण करते पहुची है माता एक दर पे सम्मुख ही एक घर के अंदर दिव्य प्रकाश दिखाते सुन्दर माता ने आवाज लगाई पाहर निकली है इक माई ब्रधा मा को ले गई भी तर स्वागत किया है अतिहर शाकर माता लक्ष्मी नमो नमः विश्नु प्रिया मा नमो नमः भगतों उस घर के भीतर एक ब्रधा महिला चर्खा चला रही थी जब माता लक्ष्मी ने दर्वाजे पर जाकर आवाज लगाई तब वह महिला वहार निकर कर माता लक्ष्मी को आदर पुर्वक अपने घर के अंदर ले गई और भाव सहेत भोजन आदी पूच कर विश्राम की यशोचित व्यवस्था करने लगी विश्राम के लिए बिस्तर आदी की व्यवस्था होने के पश्चात माता लक्ष्मी आराम करने लगी और वह व्रिधा महिला पुनह अपने कारियों में व्यस्त हो गई अब आगे शरवन कीजिए तो प्रेंच से बोलिए भटो लक्ष्मी माता की जै अपने कार्य में व्यस्त हुई जो नींद आ गई है उसको तो सुबर उठी तो देखा है घर बना हुआ महलोसा सुन्दर स्वर्ग लोकसा भव्य नजारा उसकी कुटिया काति प्यारा लोगों ने भी देखा है जब देख आशर चक्त हुए सब माता लक्ष्मी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा कार्य हो गया सब कुछ पूरा रहा न कुछ भीशेश अधूरा धन वैभव से भरभंदार चहुदे सिछाई खोशी अपार फिर बुढ़िया ने देखा जाकर मा लक्ष्मी ना थी घर धीतर उसे हुआ तच्छन आभार ये थी मा की करुणा खास माता लक्ष्मी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा भगतों उस पुढ़िया ने चारों तरफ बहुत ढूंडा परन्तु जब माता लक्ष्मी कहीं ना देखी तब उससे यह बात समझते देवना लगी कि कोई और नहीं बल्कि स्वया माता लक्ष्मी ही थी जिन्होंने मेरी सेवा को स्विकार करके मुझ पर यह क्रिपा की है इसके बाद चारों तरफ बुढ़िया की प्रशंसा होने लगी और फिर सभी लोगोंने इस दिन माता लक्ष्मी की क्रिपा प्राप्त करने के लिए प्रकाश उत्सभ करने की परंपरा प्रादुब कर दी कभी से इस दिन माता लक्ष्मी की आगमन के लिए सभी लोग अपने घरों के दर्वाजी खोल कर द्रक्तने लगे और दीपक जलाकर पावन पर्व मनाने लगे अब आगे शवन कीजिए तो प्रेम से बोले भगतों लक्ष्मी माता की जैर इसी रोज वनवास बता कर राघव आए अबध लोट कर चारो और परम सुख छाया सबने घर घर दीप जलाया तब से महा पर्व यह प्यारा बना पून्य त्योहार हमारा घीका दीप जला कर सब जन करते है इस दिन प्रभु पूजन माता लक्ष्मी नमो नमहा विष्नु प्रिया मा नमो नमहा इसी रोज भगवान क्रिश्न ने नरकासुर को मारा रण में नरकासुर थाति अभिमानी अध्वत माया वेवर्दानी चहु दिसी अत्या चार मचाता दीवों को भी भैदिक लाता हाँ हाँ पार मचा जब भारी अकुलाई तब सब संसारी माता लक्ष्मी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा भक्तो नरकासुर को वर्दान मिला था कि उसका वद केवल माता प्रित्वी के इच्छा से ही होगा इस प्रकार अध्वुद वर्दान पाकर जब उसने तीनों लोगों में हाहाकार मचा दिया तब भक्त संथ और देवताओं की करुण कुकार पे भगवान श्री कृष्न प्रित्वी स्वरूपा माता सत्य भामा को यूध शेत्र में अपने साथ ले गए माता सत्य भामा को देखकर नरका सुड ने कहा क्या अब स्त्रियां भी यूध करेंगी नरका सुड की बातों को सुनकर माता सत्य भामा ने कहा हे प्रभू अब आप इस दुष्च दैत्य का अतिशिवर संगहार कीजिए इतना सुनते ही भगवान्शु कृष्ण ने नर्का सुर्का तदकाली बद कर दिया अब आगी श्रवण कीजिये तो प्रेम से बोले भक्तों लक्ष्मी माता की जैन जिस दिन प्रभू ने दोष्ट को मारा मास कार्तिक दिन था प्यारा उसके वध से मंगल छाया सुर्मुनियों का मन हर शाया इस कारण भी सबने मिलकर दीपक देव्य जलाया घर घर दीपों सब का अतिशे पावन शुरू हुआ तब पर्व सुहावन माता लक्ष्मी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा एक और है गाथा खास वापर के युग का इतिहास वन में तेरह बश बताकर इसे रोज पांडव आए घर नगर बास योने हर शाकर खुच सब देव्य मनाया सादर घर आंगन और गाउँ शहर डग दीपक देव्य चला है जगवग माता लक्ष्मी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा भक्तों दिपावले से संबंदित में एक और कथा जुड़ी है कि समुद्र मन्थन की दोरान माता लक्ष्मी जी ने इसी दिन समुद्र से अवतार लिया था माता लक्ष्मी को धन और समर्धी की देवी कहा जाता है इस कारण भी आज के दिन प्रतीक स्थानों पर दीप चला करने। माता लक्ष्मी के पूजा का विधान है। इसी दिन हिंदु हृदय सम्राट महराज विक्रमादित्य का राजय विशेक हुआ था। और इसी दिन माता पारवदी ने राक्षसों का बद करने के लिए महाकाली माता महाकाली के क्रोध को शांत करने के लिए भगवान शिव स्वयम उनकी चर्णों में लेट गए थे। फिर क्या हुआ अब आगे शवन की जील। तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्ष्मी माता की जै। लोट गए चर्णों में शवजम क्रोध मात का शांत हुआता मन में शांत भाव जब जागा रोधर रूप माता ने त्यागा इस कारण भी यह दिन खास बना पोण्य पावने तिहास इस दिन जहुदे से पहल प्रकाश करता अंधकार का नाश। माता लक्ष्मी नमो नमः विष्नु प्रिया मा नमो नमः माता लक्ष्मी ने इस दिन ही एक कन्या को दर्शन दी थी तिर उसको तो सखी बनाकर माता ने करुणावर शाफिर उसका कष्ट मिटाया है सब मा का नाम जपा उसने जब इस कारण से भी इस दिन ही पूजा करते सब माता की माता लक्ष्मी नमो नमः विष्नु प्रिया मा नमो नमः माता लक्ष्मी नमो नमः विष्नु प्रिया मा नमो नमः भक्तो यतो थे दिपावली के दिन को विशिष्ट और महत्वपून त्योहार बनाने वाली पौरानिक साक्षियों और तध्यों सहित कहानियां। आईए अब इस त्योहार के पुजा विधी को ध्यान से श्रवन करते हैं। सर्व प्रथम इस तिन स्नालादी करके स्वच वस्त्र धारन करें। तर पश्चात इशान खोण या उत्तर दिशा में साफ सफाय करके स्वास्तिक का परम शुगदायक चिन बनाए। उसके उपर चावल रखकर लकडी का पाट बिछा कर उस पे साफ लाल कपड़ा रखके उस पे माता लक्षमी सहित श्री गणेश जी और श्री कुवेजी की मूर्ती रखकर समुख पंच देख को स्थापित करें। अब आगे श्रवन कीजिए तो प्रेम से बोले भक्तों लक्षमी माता की जै। मालक्षमी के सहित सभी पर हल्दी कुम कुम फोल चड़ाकर चंदन से शुभ तिलक लगाएं मंत्र जपे नैवेध चड़ाएं फिर व्यंजन स्वादेष्ट बनाकर मालक्षमी का भोग लगाकर आरतिकर जैकार लगाएं यह प्रसाद सब में बटवाएं। माता लक्षमी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा इस दिन ध्यान लगाते हैं जो मागी करुणा पाते हैं वो सारे भय बाधा मट जाते कठिनाई नापथ में आते गीत कार सानंद सदाहीं करेवंद नामा लक्षमी की रोहित मा कोशेश चुकाएं दिवाली के कथा सुनाएं। माता लक्षमी नमो नमहा विश्नु प्रिया मा नमो नमहा भग्तों दिपावली की रात तंत्र विद्या और अन्य मंत्र साधना के लिए भी अत्यात्य महत्विकुण मानी जाती हैं। इस दिन पूजा करने से दर्यद्रता दूर होती हैं तथा कर्ज से मुक्ति मिलती हैं जो इस दिन शुद्ध भाव से माता लक्षमी की अराधना करते हैं। विधन, धान्य, यश्वैभव, आदि, समस्त एष्वरियों से अतिशिकुरेही संपन्न हो जाते हैं। इस दिन जुआ खेलना तथा व्यसन आदि करना वर्जित माना जाता है। जो भी भाव पुर्वग इस दिन माता लक्षमी की या कथा सुनेगा, वो सदैव माता की कृपा का पात्र बना रहेगा। तो एक बार प्रेम से बोलिए माता लक्षमी की जैन। जाते हैं।